तो और क्या हाल चाल मेरे दोस्तों। तो आज है ना हम लोग थोड़ा सा अलग बात कर रहे हैं, मोबाइल से हटके बात करेंगे। आज थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग पीसी laptop के बारे में बात करेंगे। तो देखो, अगर आप लोगों के पास एक पीसी है, पुराना हो गया अगर ऑफकोर्स, और उसी के बाद में अगर laptop वगैरह है और उनमें आपको स्पीड या फिर बोलते हैं ना स्लो वाला जो पार्ट है उसको लेकर इश्यूज आ रहे हैं, तो वो कैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्या है, मतलब कौन सा तरीका है, या फिर अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो एकदम लाइक जो वीडियो वगैरह बनाते हैं तो वहां पर स्पीड अप वगैरह कैसे ले सके और मैं क्या यूज करता हूँ, वो सारी चीजें यहाँ पर हम लोग आज से फिगर आउट करने वाले हैं। तो देखो, मेरा जो स्टूडियो है ना वहां पर समझ लो ना ऐसे सात से आठ पीसीज है, कुछ लैपटॉप्स भी है। मेरे मोस्ट ऑफ पीसीज है ना वो लाइक अपना एडिटिंग वगैरह के लिए बने हुए हैं, क्योंकि वहां पर मुझे लाइक ऐसा ना स्पीड चाहिए रहती है, तो फटफट काम हो सके, रीड एंड राइट वाला जो काम हो गया या ऐप ओपनिंग वगैरह फास्टर हो गई, पीसी बूटअप फास्टअप हो गया, वो सब चीजें मुझे रिक्वायरमेंट है। तो देखो, सबसे पहले हम लोग को क्या लगता है कि जब हम लोग कोई पीसी बनाते हैं तो उसके अंदर सबसे ज्यादा जरूरी कॉम्पोनेंट उसका Processor होगा, और उसके बाद में एक समझ लो आपका आ जाता है RAM आ जाता है, उसके बाद में आपका जीपीयू होता है अगर आप हाई इंटेंस काम करते हो। अगर गेमिंग कर रहे हो तो ऑफकोर्स जीपीयू नीड है, और अगर एडिटिंग करते हो तो प्रीमियर प्रो वगैरह के लिए वहां पर भी आपको जो जीपीयू एक्सेलरेशन है ना वहां पर आपको जीपीयू का नीड पड़ता है। लेकिन एक बहुत ज्यादा क्रूशियल पार्ट है जिसको हम लोग भूल जाते हैं कि लाइक यहां पर मैं समझ लो कि बात कर रहा हूं स्टोरेज टाइप को लेकर। हम लोग क्या करते हैं, मोस्ट ऑफ लोग सोचते हैं कि भाई साढ़े तीन हजार के आसपास हमको वन टीबी की स्टोरेज मिल जाएगी, वो ले लेते हैं, वो ज्यादा अच्छी हो जाएगी। और वहीं पर बहुत ज्यादा लोग मिस्टेक कर लेते हैं कि जब वो स्टोरेज टाइप यूज करते हैं और उसी के अंदर अपना OS डाल देते हैं, Windows 10 हो गया, 7 हो गया, 11 हो गया, व्हाटएवर जो भी होता है वो उसके अंदर इंस्टॉल कर लेते हैं, और उसी के बाद में सोचते हैं कि हमारा पीसी स्लो क्यों हो रहा है, क्योंकि जबकि मैंने सारे कंपोनेंट्स ऐसे मस्त वाले यूज करें फिर भी। तो यहाँ पर मैं एक बताता हूँ, इसका सेम प्रॉब्लम मुझे भी आ रहा था, मेरे सारे पीसीज वगैरह सही है, बट उसको मैंने एक चीज से सॉर्ट आउट करके रखा है जो भाई आती है ना स्टोरेज टाइप को लेकर। तो मेरे पास है ना नॉर्मल SSD भी है, लेकिन उसके अंदर मैं एडिटिंग वगैरह नहीं करता, तो वहां पर मुझे ना एक नीड पड़ता है SSD का, जहां पर वो प्रॉपर तरीके से सारे टास्क वगैरह हैंडल कर सकते हैं। पहले तो आपको बता दूं, दो टाइप के स्टोरेज मोस्ट ऑफ अभी हमको मार्केट में मिलते हैं। एक तो नॉर्मल अपना एचडीडी टाइप आता है, जहां पर आप अपने वन टीबी का स्टोरेज ले सकते हो एक चीपर प्राइस के अंदर, लेकिन वहां पर आपको स्पीड से बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ सकता है। तो अभी देखो यहाँ पर एक रियल टेस्टिंग दिखाता हूं। मैंने ना एक प्रोजेक्ट लिया था जो अराउंड 18 मिनट का था, फुल एचडी वाला प्रोजेक्ट था। अब उसको हम लोग ने रेंडर मारा हार्ड ड्राइव के अंदर। अब उस हार्ड ड्राइव में से उस प्रोजेक्ट को रेंडर होने के लिए जो टाइम गया ना भाई, वो वन आवर थर्टी सिक्स मिनट का मस्त वाला एकदम मूवी टाइम था। मतलब इतने देर में एक मूवी देख के आ जाता मैं, इतना लंबा टाइम लग गया। अब लेकिन मैंने क्या किया, उसी प्रोजेक्ट को वापस शिफ्ट करके SSD के अंदर, जो WD Blue SN570 NVMe SSD है ना, उसके अंदर मैंने अभी पूरा प्रोजेक्ट डाल दिया। अब ये जो टाइम था ना, सेम प्रोजेक्ट को रेंडर होने के लिए जो टाइम लगा ना, वो जो टाइम था ना भाई इतना ज्यादा कम था, मतलब सेवन मिनट थर्टी टू सेकेंड का पूरा इसने मस्त छोटा सा टाइम लिया, और उतने देर में हमारी प्रोजेक्ट रेंडर हो चुकी थी। और वो जो है ना फुल एच डी 1080p project था। इतना ज्यादा मतलब है ना क्रूशियल पार्ट निभाता है एक है ना NVMe SSD वाला पार्ट। तो यहाँ पर मैं मोस्ट ऑफ टाइम यूज कर रहा हूँ जो अभी वो है WD SN570 NVMe SSD। तो सबसे पहले देखो आपको NVMe SSD क्यों लेनी है WD की SN570। तो आपको अपना बेनिफिट वगैरह कैसे क्या है वो आपको आगे समझा देता हूँ। उसके पहले इसे इंस्टॉल कैसे करना है वो समझाता हूँ, बहुत ईजी स्टेप्स है। तो यहाँ पर सबसे पहली बात ध्यान रखनी है आप लोगों को NVMe SSD purchase करते टाइम कि आपके मदरबोर्ड या फिर आपके पीसी के अंदर एक M.2 स्लॉट होना चाहिए, तभी जाके आप इसे अपग्रेड कर पाओगे, वरना फिर खरीद लोगे और बाद में पूछोगे भाई आके कमेंट में कि लग क्यों नहीं रहा है। तो आपको पहले अपना मदरबोर्ड चेकआउट करना है कि उसके अंदर इस तरीके की स्टोरेज का ऑप्शन अवेलेबल है या नहीं है। एक M.2 का स्लॉट है तो वहां पर आप NVMe की जो ये इस तरीके की पतली सी स्टोरेज आती है वहां पर उसे इजी स्टेप से इंस्टॉल कर सकते हो। नॉर्मल 30 डिग्री एंगल में आपको इसे इंसर्ट करना है। और यहाँ पर आपको ना एक NVMe SSD को पहचानने का एक तरीका है। यहाँ पर आपको एक डॉट देखने मिल रहा है, जो गैप है बेसिकली ये M की वाला गैप है। इसमें आपको एक दूसरा टाइप भी मिलता है जिसमें एक M की तो होता ही है, लेकिन दूसरा जो ना जिसमें आपको एक B की भी मिलेगा, बेसिकली एक होल मिलेगा, लेकिन वो जो स्टोरेज टाइप है वो साटा टाइप चला जाता है, वो NVMe स्लॉट नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको सिंगल M की मिलता है, वो आपके मदरबोर्ड के अंदर वो स्लॉट होना चाहिए। बस आपको नॉर्मली के एंगल पे इंसर्ट करना है, उसके बाद में सिंपल स्क्रू कर देना है और बस आपका हो गया इंस्टॉलेशन वाला पार्ट डन। तो एकदम सिंपल स्टेप हो गए और इसी तरीके से सिंपल से इंस्टॉलेशन वाला पार्ट हो जाता है। बस उसके बाद में पीसी ऑन करके चेकआउट करना है, आपकी जो ड्राइव है वो दिखना स्टार्ट हो जाएगी। वन TB की यहाँ पर मैंने NVMe SSD ली है और इसके बाद में एकदम सिंपल इजी टू यूज है। और इसके बाद में ना WD का एक ना डैशबोर्ड मिलता है। अब उस डैशबोर्ड के अंदर आप अपनी जो SSD का हेल्थ वगैरह चेकआउट कर सकते हो, स्टैटिस्टिक्स वगैरह देखना हो गया, और आपका जो हार्डवेयर मैनेजमेंट वाला पार्ट है वो वहां पर उस एप्लीकेशन के थ्रू सिंपल में फिगर आउट कर सकते हो। और उसके बाद में इस है ना NVMe SSD पर आपको जो वारंटी है ना फाइव ईयर्स की मिल जाती है। तो यहाँ पर अभी थोड़े से बेंचमार्क वगैरह दिखा देता हूँ, लेकिन बेंचमार्क पर मैं क्या करूंगा, आपको ना कंपैरिजन में एक HDD वर्सेस एक NVMe SSD में कितना ज्यादा डिफरेंस आता है वो एक पता करने के लिए। तो सबसे पहला मेरा यहाँ पर फेवरेट क्रिस्टल मार्क एप्लीकेशन जो है वो मैंने यूज में लिया, जिसमें एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव पे अगर आप स्पीड देखोगे ना और उसके बाद में इस WD SN570 NVMe SSD की स्टोरेज स्पीड देखते हो तो अच्छा खासा डिफरेंस मिल जाता है, बहुत ज्यादा डिफरेंस मिल जाता है, जिस पर आपको अप टू 3500 Mbps की रीड एंड राइट की स्पीड मिल जाती है भाई, जो इंसेन निकल कर आ जाता है। और वहीं अगर आप HDD से कंपेयर करोगे तो आपको काफी लोअर स्कोर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा कंपैरिजन करते हैं। तो कंपैरिजन में क्या है, एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है जिसमें एक अच्छा खासा फाइल मिल जाता है मुझे बड़ी साइज का, जिसे मैं कॉपी करता हूँ hard drive to hard drive, और उसमें जो स्पीड वाला टाइम है ना आप लोग देख लिया, अच्छा खासा टाइम लग गया। अब वही वाली जो फाइल है ना मैं नॉर्मल उस हार्ड ड्राइव से अपना NVMe SSD में कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, और उस पर अगर आप देखोगे ना तो बहुत ज़्यादा फास्टर तरीके से आप लोगों को कॉपी पेस्ट वाला पार्ट देखने मिल गया NVMe SSD के अंदर।
और देखो आप में से ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि जिनको लग रहा है कि इतना सारा PC part installation, heavy processor वगैरह डाल दिया, बट फिर भी मुझे ना प्रॉपर स्पीड नहीं आ रही है, तो वहां पर एक बड़ा रीजन हो सकता है, यहाँ पर आपका Processor नहीं, यहाँ पे आपकी जो स्टोरेज है ना वो एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। अगर आपने HDD के अंदर सब कुछ सेटअप करके रखा है ना भाई, तो वहां पर आपका जो इतना सारा पैसा डाला है समझ लो हो गया खराब। यहाँ पर मैंने भी एक पीसी के अंदर गलती करी थी, बाद में मुझे पता चला कि उसके अंदर मेरा जो स्टोरेज टाइप है ना वो भाई NVMe SSD ना होके एक HDD normal hard drive है। अभी यहाँ पर दूसरा जो बेनिफिट है, आपका जो बूटिंग स्पीड है ना वो faster हो जाएगा। तो अपना आप जो OS है ना एक नॉर्मल HDD के अंदर इंस्टॉल करोगे तो वहां पर जो बूटिंग स्पीड है ना या फिर बूटिंग टाइम है समझ लो वो वन मिनट के ऊपर चला जाता है। बट वही मैं यही OS जो है इस NVMe SSD में डाल दूं, लाइक जो सी ड्राइव है ना उसको बना दूं, तो वहां पर जो मेरा ओपनिंग टाइम है ना वो मतलब faster हो जाता है। और सेकंड जो बेनिफिट है यहाँ पर आपका जो ऐप ओपनिंग वाला पार्ट है उसमें बेनिफिट निकल कर आता है। तो यहाँ पर आप नॉर्मल HDD में अगर ऐप ओपन कर रहे हो तो और गेम ओपन करते हो तो काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा, पर वही आपका जो गेम NVMe SSD में होगा तो वहां पर आपकी ऐप ओपनिंग स्पीड और अपना जो गेम ओपनिंग स्पीड है ना वो ऑलमोस्ट डबल से ट्रिपल हो जाता है भाई। और यहाँ पर आपको ना ऐसे मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं, तो मैं तो वन TB वाला ऑप्शन यूज कर रहा हूं, तो यहाँ पर आपको टू फिफ्टी जीबी भी मिलेगा। और टू फिफ्टी जीबी मैं कहूंगा अगर आप है ना OS जो इंस्टॉलेशन वाला पार्ट है ना, विंडोज बेसिकली इंस्टॉलेशन वाला पार्ट है, तो उसमें यूज कर सकते हो। मतलब टू फिफ्टी जीबी वहां पर आपको एफिशिएंट रहेगा, लाइक आप प्रॉपर तरीके से अपना OS वगैरह एडिटिंग वगैरह के लिए जो भी सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट है या आपका जो वर्क के लिए जो भी सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट रहेगा वो प्रॉपर तरीके से हो जाएगा। मैं मेरे सारे पीसीज के अंदर जो मेरा OS है ना टू फिफ्टी जीबी का ही है, वहां पर मैंने WD SSD ही यूज करी है ताकि मेरा OS उसके अंदर रहे जहां पर ऐप ओपनिंग या फिर बूटिंग जो पार्ट है वो faster हो जाए। उसके बाद में दूसरा ऑप्शन मिलता है फाइव हंड्रेड जीबी भी मिलेगा, वन TB है, और उसके बाद में टू TB तक का भी ऑप्शन अवेलेबल है सेम इसी साइज के अंदर। तो अभी तक यहाँ पर ये बेनिफिट निकल कर आ गया। अब बात आती है कंटेंट क्रिएटर को लेकर या वीडियो एडिटर को लेकर। पर्सनली मैं मेरा एक्सपीरियंस बताऊंगा तो मैं मेरा जो जो भी काम होता है एडिटिंग को लेकर ना, वो सारा जो पार्ट है वह NVMe SSD के अंदर ही रखता हूं। मतलब वहां से ही मैं कॉपी करना हो गया, वहीं से मैं फाइल लेता हूं, वहीं जो भी स्टोरेज टाइप है ना सब कुछ वहां पर डाल के रखता हूं, ताकि मेरी जो रीड एंड राइट वाली पार्ट है ना वो ज्यादा faster हो एक नॉर्मल HDD से। और साथ में ऑफकोर्स अपना जो पावर कंजप्शन है ना वो भी अच्छा खासा कम हो जाता है, क्योंकि एक जो अगर आप laptop के अंदर यूज करते हो तो वहां पर आपको बेनिफिट पड़ेगा NVMe SSD का, क्योंकि वहां पर आपको जो बैटरी सेविंग वाला पार्ट है ना वो एक थोड़ा सा प्लस हो जाता है, क्योंकि HDD के अंदर जो टाइप है ना वो प्रॉपर हार्डवेयर आता है जो पूरा अंदर है ना टर्निंग होता रहता है होता रहता है, बट यहाँ पर आपको चिप्स मिलती है, तो that's why वहां पर जो पावर कंजप्शन है ना वो भी कम हो जाता है। तो यहाँ पर मेरा जो सिंपल रिव्यू SN570 NVMe SSD को लेकर, तो भाई यहाँ पर एक कंटेंट क्रिएटर को ये मतलब लेना चाहिए, या फिर अगर आप अपना वर्क है ना पूरा faster करना चाहते हो तो वहां पर इसके लिए मैं आपको एक ना अच्छा खासा प्लस पॉइंट दे सकता हूं, आप इसे बाय जरूर कर सकते हो, WD SN570 NVMe SSD। तो यहाँ पर ये था मेरी तरफ से सारा रिव्यू इस NVMe SSD को लेकर। बाकी अगर आपके कुछ और क्वेश्चंस होंगे या फिर इसे बाय करना होगा, जो भी लिंक्स होंगे सब कुछ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रहेंगे, वहां से क्लिक करके आप लोग बाय कर सकते हो। बाकी अगर आपको कुछ और वीडियो की रिक्वायरमेंट है, मुझे लगा है डेफिनेटली देना चाहिए, तो यहाँ पर मैंने आप लोगों के सामने वीडियो लेकर आ गया। तो बाकी मैं मिलता रहूंगा और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ में, तो अभी के लिए टेक केयर, टाटा, बाय बाय, जय हिंद।